जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, एक काली माता को कैसे बुलाएं, दो काली माता से बात कैसे करें, तीन काली माता से कैसे काम सिद्ध कराएं, चार माता को कैसे जागृत करें। आज इस वीडियो में आपको एक चीज़ के बारे में नहीं बताने वाली, बल्कि चार चीज़ों के बारे में बताने वाली, और चार चीज़ें हर एक भक्त के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी और इम्पोर्टेंट है। काली माता के जितने भी भक्त Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल से जुड़े हुए हैं, वह सभी भक्तों के लिए ये जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में चार ऐसी मेन बातें बताने वाली हूँ माता काली से रिलेटेड, जो आपको जल्दी से कोई भी नहीं बताएगा। अगर आपको कोई ये बातें बता दे तो जो आप मुझे कहोगे मैं वो करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मैं इसलिए आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ ताकि आपको भी ज्ञान मिले और आपको भी अच्छा ध्यान मिले। आपकी मदद मैं कर रही हूँ और आप आगे लोगों की मदद कीजिए। सभी भक्तों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए और सभी को पता चलना चाहिए कि काली माता को कैसे बुलाया जाता है, काली माता से बात कैसे करते हैं, काली माता से कैसे अपने काम सिद्ध कराते हैं और माता को अपने घर में कैसे जागृत करते हैं। सब कुछ वीडियो के माध्यम से बताऊंगी। बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी, अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुंचे। सबसे पहले हम बात करेंगे काली माता को कैसे बुलाते हैं। देखिए, काली माँ को कभी भी अगर आप बुला रहे हैं तो उसके लिए आप लोगों को माता काली के मंत्रों का जाप करना चाहिए। माँ काली के अनेक मंत्र मैंने आपको इस चैनल पे दिए हैं, ऐसे ऐसे मंत्र दिए जो जल्दी से कहीं नहीं मिलेंगे। अपने मंत्र भी दिए, अपने गुरु के दिए हुए मंत्र भी दिए, हर तरह के मंत्र आपको दिए हैं। अब आपको ये नहीं कहती कि आप मेरे ही मंत्र जपो, जो मंत्र आपको सही लगे, जो आपका मन गवाही दे कि हाँ मुझे ये मंत्र जपना चाहिए, तो आप उसको भी अगर जपते हो तो माँ काली का ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान करो। माँ काली को बुलाने का तरीका एक यही है कि माता का आह्वान रोज़ पूजा में करे करो। आह्वान कैसे करते हैं? आह्वान मंत्रों के ज़रिए से ही किया जाता है। जैसे आप एक बार मंत्र बोलोगे, एग्जाम्पल दे रही हूँ, ओम क्रीम कालिकाय नमः, आओ माँ काली, आओ माँ काली, आओ माँ काली। ठीक है, तीन बार ये शब्द बोलना है मंत्र के साथ साथ। इस तरीके से माता का आह्वान करना शुरू करो, माता आपके पास खुद आने लगेगी। आप देख लेना, हंड्रेड परसेंट गारंटी है मेरी।
अब बात करेंगे काली माता से बात कैसे करते हैं। जब माँ काली आपके पास आएगी तो आपको कैसे बात करनी है। सबसे पहले देखिए, माँ काली से बात करने के लिए आप लोगों को अपना नाम भी बताना पड़ेगा, नाम के साथ अपना पूरा घर का एड्रेस बताना पड़ेगा, अपने पापा का नाम बताना पड़ेगा, अपनी मम्मी का नाम बताना पड़ेगा। फिर उसके बाद ही माता आपके सभी सवालों के जवाब देगी सही दिशा में, क्योंकि एक नाम के कई लोग इस दुनिया में हैं, तो इसीलिए देवी देवता को ये सब चीज़ें बतानी पड़ती है, तभी उन्हें पता चलता है हमारा ये भक्त हमसे क्या सवाल कर रहा है। तो माता से बात कभी भी करो तो इसी तरीके से करो, जो भी आपको पूछना है पूछ सकते हो। जब माता आपके पास आने लगेगी तो सब आपको बताने भी लगेगी। तीसरे विषय में बात करेंगे काली माता से अपने कार्य कैसे सिद्ध कराते हैं। काली माता से अगर कोई भी काम कराना हो, अच्छा हो चाहे बुरा, कैसा भी काम कराना हो, बस काली माँ के मंदिर जाइए शनिवार के दिन, माँ काली को सिंगार चढ़ा दीजिए और ग्यारह नींबू की माला, लौंग बतासे, नींबू जायफल का भोग, ठीक है, मंदिर में जाकर अपने हाथों से चढ़ा दीजिए और अपना कार्य बता दीजिए कि क्या कार्य आप माता से कराना चाहते हैं। एक बार आप मंदिर में चढ़ा देंगे, उसके बाद आपका जो भी कार्य होगा वो तुरंत माँ काली सफल कर देगी। अगर कोई भी रोक रुकावट आपके कार्य में आ रही होगी अड़चन, तो वो भी माता काली बीच में रोक के आपके कार्य को सबसे पहले सफल बनाएगी, ठीक है। अब चौथे विषय में बात बात करेंगे माता को कैसे जागृत करें। माता को जागृत करने के लिए आपको अपने घर में प्रतिदिन की पूजा पाठ करनी पड़ती है। जब आप रात्रि में सोते हैं, सोने से पहले माँ के किसी भी मंत्र को आपको कम से कम ग्यारह बार बोलना चाहिए। अगर आप माता के किसी भी मंत्र को ग्यारह बार बोलते हैं रात्रि में सो सोने से पहले, तो ही माता काली आपके घर में जागृत होती है। और प्रतिदिन की आपको पूजा करनी होती है। ऐसा नहीं है कि आप शनिवार के दिन पूजा कर रहे हैं, मंगलवार के दिन कर रहे हैं और दिन नहीं कर रहे हैं, तो ऐसे लोगों के घर में कभी माता जागृत नहीं होती। जो माता की पूजा प्रतिदिन की करता है उसी के घर में माता काली जागृत होती है। जब माता काली आपके घर में जागृत हो जाती है तो आपको माता काली के हर संकेत मिलने शुरू हो जाते हैं, अनुभव भी होते हैं, मतलब हर दिन आपको माँ के दर्शन होने शुरू हो जाते हैं। तो समझ लो आपके घर में माता काली जागृत है। तो मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है और आपकी समझ में भी आ ही गया होगा। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें, खुश रहें आप और आप लोगों का परिवार। जय माता दी, ओम नमः शिवाय।